किसान भाइयों नमस्कार, मैं Manoj Shukla आप लोगों का अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज का वीडियो मैंने गन्ने की pedi prabandhan के बारे में बनाया है। आशा है कि इसको देखकर इस विधि का प्रयोग करके आप पेड़ी से अच्छी उपज प्राप्त करेंगे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो का शीर्षक है pedi prabandhan अपनाएं, अधिक लाभ पाएं। भाइयों, गन्ने की कटाई जमीन से सटा कर करें, जिससे कल्ले जमीन के अंदर ठूंठ की आंखों से निकलें तथा फसल गिरने की समस्या कम हो सके। गन्ने के ठूंठों की छटाई आरएमडी यानी रैटून मैनेजमेंट डिवाइस द्वारा करें ताकि कल्ले एक साथ व अधिक निकलें तथा उनकी वृद्धि भी समान रूप से हो सके। इसके अलावा पौधा कटाई के एक सप्ताह तक कटे झुंडों पर मैक्सील्ड 250 एमएल व गाउचो 100 एमएल का 250 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें और गन्ने की पत्तियों को लाइनों के बीच एक समान खेत में फैलाएं। टेंच विधि द्वारा बुआई किए गए खेतों में गन्ने की लाइनों के बीच में ट्रेस मल्चिंग करें, जिससे कि खेत में कार्बनिक जीवांश की पूर्ति हो सके। और पेड़ी फसल में ट्राइकोडर्मा एक लीटर प्रति एकड़ का घोल तैयार कर लाइनों में सायंकाल में प्रयोग करें। और पेड़ी फसल में पोषक तत्वों की पूर्ति हेतु एनपीके व सूक्ष्म पोषक तत्वों की संतुलित मात्रा में प्रयोग करें, क्योंकि आवश्यकता से अधिक रासायनिक उर्वरक मिट्टी की उर्वरा शक्ति क्षीण करते हैं। अधिक पैदावार लेने हेतु हानिकारक कीट की रोकथाम हेतु कीटनाशक के साथ साथ घुलनशील एनपीके व बायोविटा का पर्णीय छिड़काव मई माह में अवश्य करें। भाइयों, मैं केएम सुगरमिल के क्षेत्र में एक गन्ना किसान भी हूं। भाइयों, यह जानकारी मुझे केएम सुगरमिल अयोध्या द्वारा उपलब्ध कराई गई है। यह जानकारी और सुझाव इंजी and Ind limited sugar unit Deoband द्वारा जारी की गई है, जिसको केएम सुगरमिल अयोध्या द्वारा प्रसारित किया जा रहा है। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं कोई भी वीडियो विश्वसनीय माध्यमों से प्राप्त सूचना के आधार पर ही बनाता हूं। अब आप लोगों का अधिक और समय न लेकर आप लोगों से विदा ले रहा हूं। फिर मिलूंगा अगले वीडियो में, जो कि आपके लिए बहुत लाभप्रद हो। तब तक के लिए किसान भाइयों, आप लोगों को नमस्कार, आदाब। मेरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।